Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो Microsoft Excel की है और एक्सेल में एक बड़ा खास फॉर्मूला है जिसके बारे में हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, जिसका नाम है फिल्टर। ठीक है, अब ये फिल्टर फॉर्मूला वर्क कैसे करता है, काम कैसे करता है, इसके बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। ध्यान से समझिएगा कि इसका फंक्शन क्या है। ठीक है, अब देखिए क्या होता है ना कि कभी कभी यहाँ पर एम्प्लॉय के नेम दिए गए हैं, जैसे मेरे साथ है वैसे कभी कभी आपके भी साथ हो सकता है कि यहाँ एम्प्लॉय के नेम है और यहाँ पर वो प्रोडक्ट है जो ये एम्प्लॉय सेल कर रहे हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर होता क्या है कि प्रोडक्ट जो सेल कर रहे हैं ये वो आपको चूज करना होता है कि एम्प्लॉय जो है वो लैपटॉप जो है कौन कौन बेच रहा है, या इस तरह की चीजें आपको बार बार करनी पड़ती हैं। तो ये एक ही बार में फिल्टर फॉर्मूले की मदद से हो सकता है। ठीक है, कैसे होगा ये आइए देखते हैं। सबसे पहले is equal to लगाएंगे, फिल्टर लगाएंगे। ये देखिए ये फिल्टर लगा दिया, तो यहाँ पे फिल्टर ही लगाना, ये चीज ध्यान रखिएगा, फिल्टर फॉर्मूला ही यूज करना। तो ये फिल्टर लगा लिया हमने। ठीक है, तो ये फिल्टर किया हमने और फिल्टर करने के बाद क्या करना है, यहाँ से ये देखिए ये पहले फिर कॉमा लगाना है, फिर दूसरा वाला है और दूसरा वाला है is equal to लगाना है, और is equal to जो लोग लैपटॉप बेच रहे हैं उनके नाम यहाँ पे आ जाएं। तो यहाँ पे एंटर करेंगे तो देखेंगे सिर्फ राजू आ रहा है। अगर मैं इसको नीचे ड्रैग भी करवा देता हूँ तो नीचे कैल्क कैल्क करके एरर आ जा रहा है, यानी सिर्फ राजू ने ही लैपटॉप बेचा है, इसके सिवाय दूसरा कोई लैपटॉप बेचने वाला है ही नहीं। तो जरा चेक करें, यहाँ पे राजू हेडफोन बेच रहे हैं, श्याम ईयरफोन, सचिन ईयरफोन और राजू मोबाइल बेच रहे हैं। लेकिन अभी तक तो राजू मोबाइल ही बेच रहा है, लेकिन चलिए नीचे आते हैं, श्याम मोबाइल, फिर यहाँ सचिन हेडफोन, फिर राजू, देखिए यहाँ पे लैपटॉप। तो राजू ने ही केवल एक बार लैपटॉप बेचा है और बाकी किसी ने लैपटॉप का स्टॉक किसी के पास नहीं है। ठीक है, यानी सेल किसने किया, राजू ने किया, ये पता चल गया। डेस्कटॉप की, तो डेस्कटॉप के लिए फिर वापस से आते हैं, फिल्टर लगाते हैं। तो यहाँ पे फिल्टर ही लगाना है, ये फिल्टर लगाया। इस बार फिर वही पहला, फिर कॉमा लगाएंगे, फिर ये दूसरा, कॉमा नहीं लगाएंगे, is equal to लगाएंगे और is equal to लगा के अब इस पर क्या करते हैं, हेडफोन देखते हैं। तो इसको बंद करते हैं, एंटर करते हैं। तो राजू और सचिन ने हेडफोन बेचा है, तो यहाँ पे देख सकते हैं राजू और यहाँ पे सचिन, ये सचिन सचिन, ये देखिए ये यहाँ पे देख सकते हैं ये सचिन। तो इन लोगों ने हेडफोन बेचा है, तो यहाँ पर इनके नाम यहाँ पे हाईलाइट है, देख सकते हैं। ठीक है, अब फिर ईयरफोन की बात कर लेते हैं, तो is equal to filter लगाते हैं, FILTER, तो ये हो जाएगा फिल्टर। ठीक है, और ये फिल्टर लगा दिया। अब यहाँ पे फिर वापस से ये पहला हो गया, ठीक है, फिर कॉमा लगाएंगे, फिर ये दूसरा हो गया और फिर यहाँ is equal to लगाएंगे। अब इस पर क्या करना है, ईयरफोन पता करना है, तो ईयरफोन वाला जो भी है एम्प्लॉय उसका डिटेल यहाँ पे आ जाएगा, श्याम और सचिन। तो मैच भी कर सकते हैं ये आसानी के साथ। ठीक है, इसके बाद मोबाइल वाली बात कर लेते हैं, तो is equal to filter लगाते हैं, फिर वापस से फिल्टर ही लगाना है। ठीक है, तो यहाँ पे FILTER filter लगाया, डबल क्लिक किया तो ये हो गया। अब यहाँ से क्या करना है, ये पूरा सेलेक्ट करना है, कॉमा लगाना है और फिर ये पूरा सेलेक्ट करना है और फिर सेलेक्ट करके is equal to लगाना है और is equal to लगा के यहाँ पे मोबाइल, ठीक है, सेलेक्ट किया, एंटर किया। तो यहाँ पे देख सकते हैं राजू और श्याम ने मोबाइल सेल किया है। तो यहाँ पे देखिए मोबाइल वाला कहाँ है, देखिए ये राजू है और यहाँ पे इसे डिफरेंट कलर से मैं हाईलाइट करता हूँ ताकि आपको देखने में सुविधा हो। और यहाँ पे दूसरा क्या है, श्याम है, तो यहाँ पे श्याम ये देखिए यहाँ पर, तो ईयरफोन मोबाइल वाला है ना, तो श्याम देखिए, ये देखिए ये श्याम नीचे ही दिया गया है, तो राजू और श्याम ने मोबाइल सेल किया है और यहाँ पे ये देख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद ब्लूटूथ की बात आती है तो ब्लूटूथ को भी कर लेते हैं, is equal to FILTER, तो ये फिल्टर फार्मूला आ जाएगा। और फिल्टर फार्मूले आने के बाद हमको इसको सेलेक्ट करना है, फिर कॉमा लगाना है, फिर इसको सेलेक्ट करना है, फिर is equal to का निशान लगाना है, ऊपर ब्लूटूथ दिया गया है इसको सेलेक्ट कर लीजिए और एंटर कर दीजिए। तो देखिए केवल सचिन ने ही ब्लूटूथ सेल किया है और यहाँ पे सचिन का नाम हाईलाइट है, देख सकते हैं, ये देखिए, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ फिल्टर फार्मूला अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.